पंजाग पुलिस में बड़े पैमाने पर अकार पचार बाँच एसपी 16 डीएसपिस के तकारूर उतबातले मुहमद मासून को एसपी डॉल्फिन स्कॉर्ट लहोर लगा दिया गया शासिया सरवर एसपी इंवेस्टिकेशन सिवल लाइंच लहोर तायुना अनूश मसूद का एसपी इंवेस्टिकेशन मॉरल टाउन तबातला मुहमद शरीप को सीटीओ मुल्टान लगा दिया क्या गुलाय महिमद को डीएसपी डॉल्फिन स्कॉर्ट लगा दिया क्या मुहमद जावेद को डीएसपी गुल्फिन राफि लहोर का युनाथ कर दिया क्या नागर्टिक की सरकार नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं तेरी लोड ब्यादी गोड ब्यादी गोड ब्यादी चे मौतल अराकीम की असम्बली के बाहर फुट बात पर बैठक बजट पर बहस शुरू ना हो सकी एवान के बाहर शदीद इहतजाज शोर शराबार डॉंकी राजा की सरकार नहीं चलेगी किनारे लीगी खवातीन भी हुकुमत पर बरहम ये असम्बली का हाता है किसी का घर नहीं लीगी खवातीन एहतजाज की दौरान लीगी खातून रुक्न बेहोश मौतल अराकीम की बहाली तक नून लीक का पंजाब असम्बली के बार्कॉट का एलान एजलास पीर तक के लिए मुल्तविए स्पीकर ने पहले बारा बोर्ट चोरी किये अब हांदामा अराई की जाली तस्वीर जारी करती थाने दारी को बूल नहीं ओपोजीशन लीडर हमजा शहवास की परवेजलाही परवार बोले हकूमत में अलेम कान की सुरत में कब्जा ग्रुप के लोग हैं स्पीकर अस्वीर हमारा वकार और हमारी शान है तोहीन नहीं होने दी जाएगी सुबाई वजीर इत्तलाद का आवान के अंदर मुकालिफین को जवाब खाजा इम्रा नजीर ने अस्वीर में हंगा माराई का जमदार स्पीकर को करार दे दिया राना मशूद का नून लीक के वजिर्याला के आने का गावा कहा ओपोजीशन मुत्ध हो जाए तो विफाक और पंजाब में डॉंकी राजा की हुकुमत नहीं बन सकती अवाब के दिये मैंडेट की लाच रखेंगे मुकालफीन अपना सियासी मुस्तक्पिल तारीक दे कर खौफसदा हो चुके हैं आपोजीशन हुकुमत की तबच्चा अवामी मसाय से हजाना चाहती है वजिर्याला पंजाब उस्मान बुस्तार से विपाकी वजिर पेट्रॉलियम गुलाम सर्वर्खान की मुलाका सियासी अमूर पर तबातले खयाल वजिर्याला से मुक्तले वफूर की धूलाकाते मसाय सुने सानिहा मडल टाउन इस तगासा केस साबिक डियाई जी राना अब्दुल जबार और कैप्टन डिटार्ड उस्मान के वारेंट गिर्फतारी जारी होने का मौमना राना अब्दुल जबार के वकील और कैप्टन डिटार्ड मौमद उस्मान खुद अदालत में पेश ताकीर से आने पर अदालत से माफी मांग ली आइंदा हर सूरत बरवक्त पेश हुआ करूंगा डी जी फूर्ड अथार्टी की यकीन दिहानी इंद सदाद देशितगर्दी अदारत ने मौलजमान के वारेंट गिर्फतारी मनसूख कर दिये शेहबाज शरीफ के वुकला आसम नजीर तारड और अमज़द परवेश की नेवाफ इजामर मुकदमे की तफ्तीशी अफसर और शेहबाज शरीफ से मुलाकाद शेहबाज शरीफ मुत्मईन है बेगुराही का केस मस्पूट है दोनों वुकला की मीडिया से गुप्तगू शेहबाज शरीफ ने जिस्मानी रिमांक से मुताले एक तहरीडी फैसला जारी कर दिया शेहबाज शरीफ ने चौतरी रतीव कंपनी का ठेका मनसूख किया कौमें खजाने को 60 करोड रुपे का नुकसा पहुचाया शेह खलाओ दीन ने कामरान के आने की कंपनी को ठीका देने के लिए रिस्वत का इनकसाफ किया हकूमत का मेट्रो बस का किराया स्टॉप टू स्टॉप मुकरर करने का फैसला मैस्क ट्रांजिट अथर्टी की किराया कम से कम 18 और ज्यादत से ज्यादा 25 रुपे करने की तजवीज सुभाई वजीर ट्रांसपूर्ट ने सबसेड़ी रिव्यू पर ब्रिफिंग के लिए जी एम आउपरेशन्स को तलब कर लिया तर्जमान वजीरियाला कहते हैं मैच्चो बस में हर मसाफिर के लिए 40 रुपे सबसेड़ी दी जाती है हमारी कौम शोकेस प्रोजेक्ट की मतहमल नहीं हो सकती अश्या कुरनोस में इसाफे के बाद कागस मेहगा पेपर मिल मालिकां ने 20 रुपेर के खिलो कागस मेहगा कर दिया उर्दू बाजार के ताजरुका शदीद एकजाज पेपर माफिय की अजारादारी नामंतूर नामंजूर के नारे चीफ जस्टिस वा पाकिस्तान से नूठिस लेने का मतालबा साबक हकूमत की नाकिस पॉलिसियां महतमेक साइस को डेड़ अरब का नुकसान 2016 से नाफिज लगजरी टेक्स के बाइस पंजाब में 40 तीसत कम गाड़ियां रिजिस्टर होने का इनकिशाब शेहबास दौर में सस्ती रोटी पर तनकीद और अब तकलीद तहरीक इनसाफ की हकूमत ने सस्ती रोटी के लिए पहले से ज़्यादा फंज्स मुक्तस कर डाले सस्ती रोटी एथारिटी के लिए एक करोड रुपे मुक्तस रखम साड़े च्छे करोड रुपे से बढ़ा कर साथ करोड 87 लाग करने की सिफारिश हकूमती कारकरदगी को बहतर बनाने के लिए हकूमत के बड़े फैसले मुक्तलिफ शुबजात के माहरीन पर मुच्तमिल एडवाईजरी काउंसल ब्राई गवरनन्स काईम कर दी हकूमत का पानी को महफूस बनाने के लिए वाटर मैनेज्मेंट पॉलिसी तश्कील देने का भी एलान मज़्जिर आला ने तमाम महकमों से सिफारिशात तलब करनी तरकियाती मनसूबों के लिए नया प्लैनिंग कमिशन तश्कील देने का फैसला लहोर रेजिस्ट्रार कॉपरेटिव के दफ्तर में आतिस्जद्की का मामला आग लगी नहीं लगाई गई पंजाब पॉराइंजिक लाप के रिपोर्ट में भांडा पूर दिया आग लगाने के लिए विचली की दारों के साथ छेड़ चान की गई रिपोर्ट में इनकशाथ पॉलीस ने सादर कॉपरेटिव मौहमद अयूप को हिरासत में लेकर तेहकी का चुरू करती वुकला में आकर ऐसा लगता है जैसे घर आ गया हूँ एक अच्छे वकील का कोई नेम बदल नहीं वकालत से आला और उम्दाफेशा दुनिया में कोई नहीं चीफ जस्टिस या वरली आपस में मुजाकरात नहोने पर जैजिजज और वुकला के माबैन मसाईल पैदा हुए मुकदम बाजी के बाइस के चेहरियों में शेहरियों का वक्त जाया होता है वुकला के मसाईल समझता हूं को हल करेंगे नामज़ चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस अन्वारुलहक का तकरीब से खिता बिचली चोरों की शाम अता गई बजारते पावर डिविजन का बिचली चोरों के खिलाफ प्रेकडाउन का होपूर बिचली चोरी पकडने के लिए टास्क पोर्स तश्कील दे दी गई लैसको चीफ और चीफ सेकेटरी पलजाप को मरासला भिच्वा दिया गया शेहर में डाकू बेलगां कोटलकपत इंडस्ट्रियल एरिया में डाकू शेहरी से तेड़ लाख रुपए नगदी लूट कर फरा वारदात की सीसी टीवी फोटेज लाहोर नियूज को मौसूल जोहर टाम में एल्टीए और जिला इंकजाम में इनक्शन वेर कानूनी तामिरां में स्मार्ट करते हैं सरकारी अराजी बाकूजार मन्शबम के कब्जे से बाकूजार अराजी पर क्लीन एंड प्रीन पाकिस्तान दफाथर काएं एडिशनल डी टी एल्टी का दिफाथर का दौरा गुज़र सहेड डॉक्टर यासमीन राशिद की जेर सदारत अजलास सेकरटरी साकिप जफर की हेल्थ कार्ड स्कीम पर प्रीफिंग डॉक्टर यास्मीन राचित का कहना है कि हेल्थ कार्ड स्कीम के तहट कोई मुस्तहिब खानदा महरून नहीं रहना चाहिए हमजदा शहबाद शरीक की सर्विसेज अस्पताल आवर खुश अक्तर सुभानी की आयादत की रॉक्टर पंजाब समनी खुश सल्मान रफीग पी आई सी में जेरे इलाज खुश अमरा नजीर और चौधरी शबास समेट लीगी रहनमा ने आयादत की अम्कार्ड के जरी अम्का पेगाम कौमी कमिशन ब्राइबेनल मजाहिब मुकालमा के जरे तमाम सेक्रेड हार्ड कैथेडरेल हाइ स्कूल में अम्कार्ड की नुमाईश, शेहरीों की गहरी दिल्चस्पी, फादर इनायद बर्नार्ड और मौलाना आसम अख्डूम का अम्क से मुतालिक काविशों पर जोड़ दी सीरी सालाना और यूनाइटिड नेशन कॉन्फरेंस यूनिवर्सिटी ऑफ सेंटर पंजाब में सजी खुसूसी तक्रीफ, गहर मुल्की वफूर और पाकिस्तानी तलबा की शर्कत नाहौर कॉलिज फर वेमन यूनिवर्सिटी में लड़कियों का फुटबॉल मेला, रॉयल ईगल्स ने इसलामबाद को चार गोल से शिकस दे दी, गर्ल्स अथलीट्स का टूर्नमेंट में नाकिस इंतिजमात का शिक्वा पाबन्दी के बावजूद क्लब मैच क्यों खेला, पीसी बी ने एहमर शेजाद को शोकास नुकिस दारी कर दिया, एहमर शेजाद का डोग टेस्ट मुस्पताने पर चार मा की पाबन्दी आए और युनिवर्सिटी अफ सेंचल पंजाब में सूफी नाइट शहजाद संतों ने आवाज का जादू जगा कर तकरीब कुछ आरचान लगा दिये, तल्बा के मुक्तलिफ परफॉर्मंस ने भी रंग जमा दिया